नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब? ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेगी। दोस्तों, फेंगशुई के अनुसार कछुए को रखना गुड लक माना जाता है और वास्तु के अनुसार कछुआ बेहद शुभ होता है। माना जाता है कि कछुआ यदि आपके घर में रखा है तो घर की सारी नकारात्मक शक्तियां इसके होने से नष्ट हो जाती हैं। कछुआ रखने से वास्तु दोष भी समाप्त हो जाता है। यह धन में बरकत दिलाने का भी एक अच्छा स्रोत माना गया है। इसके घर में होने से जीवन में खुशहाली बनी रहती है और मन भी शांत रहता है। यह धन और सौभाग्य दोनों में वृद्धि करता है। दोस्तों, आपने बहुत से लोगों के घरों में कछुआ रखे देखा होगा, अलग-अलग आकार और मेटल के कछुए। दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से आप जानेंगे कि किस धातु के कछुए को घर में रखने से क्या-क्या फायदे होते हैं। आप अपनी मनोकामना के अनुसार उस धातु का कछुआ रखकर अपनी मनचाही मनोकामना पूरी कर सकते हैं। दोस्तों, एक खास प्रकार का कछुआ जिसकी पीठ पर बच्चे कछुए भी होते हैं, उसे संतान प्राप्ति के लिए खास माना जाता है। जिस घर में संतान न हो या जो दंपति संतान सुख से वंचित हैं, उन्हें इस प्रकार का कछुआ अपने घर में रखना चाहिए। इसके अलावा कछुआ धन प्राप्ति का भी सूचक माना गया है। यदि किसी को धन संबंधी परेशानी हो तो उसे क्रिस्टल वाला कछुआ लाना चाहिए। इसे वह अपने कार्य स्थल या तिजोरी में भी रख सकते हैं। बिजनेस या ऑफिस में लगातार हो रहे नुकसान को रोकने के लिए और तरक्की के अवसर पाने के लिए मेटल का कछुआ रखना चाहिए। इसे दुकान, ऑफिस के अलावा अपने बेडरूम में भी रखा जा सकता है। अगर घर में आए दिन किसी न किसी की तबीयत खराब रहती है तो इससे बचने के लिए आप अपने घर में मिट्टी का बना हुआ कछुआ रखें, इससे बीमारियां दूर रहेंगी। यदि आपने नया व्यापार शुरू किया है या करना चाहते हैं तो नई दुकान में चांदी का बना हुआ कछुआ रखना बेहद शुभ माना जाता है। ऐसा करने से व्यापार को किसी की भी बुरी नज़र नहीं लगती है। आजकल बच्चों के साथ साथ बड़े भी नौकरी में प्रमोशन पाने के लिए आए दिन परीक्षा की तैयारी करते रहते हैं। ऐसे में बच्चों के कमरे में या बड़ों को भी अपने कमरे में पीतल का बना हुआ कछुआ रखना चाहिए, इसे उन्हें परीक्षा में सफलता मिलेगी। दोस्तों, यदि घर के सदस्यों में आए दिन लड़ाई झगड़े होते रहते हैं तो घर में दो कछुओं का जोड़ा रखना चाहिए। ऐसा करने से घर के सदस्यों के बीच में चल रही अनबन खत्म हो जाती है और प्यार बढ़ता रहता है। दोस्तों, अब हम बात करेंगे कि घर में किस दिशा में कौन सा कछुआ रखना चाहिए। दोस्तों, मेटल से बने कछुए को उत्तरी या फिर उत्तरी पश्चिम दिशा में रखना चाहिए और क्रिस्टल से बने हुए कछुए को हमेशा दक्षिण पश्चिम या दक्षिण पूर्वी दिशा में रखें।
और मिट्टी से बने कछुए को उत्तर पूर्व या फिर दक्षिण पश्चिम दिशा में रखना चाहिए और लकड़ी से बने कछुए को पूर्वी दिशा में रखें या फिर दक्षिण पूर्व दिशा में रखना चाहिए। अगर आपको एक कछुआ नहीं बल्कि बहुत सारे कछुए या फिर कछुओं की फैमिली रखनी है तो उनका चेहरा हमेशा पूर्व दिशा की ओर रखना चाहिए। तो दोस्तों, यह जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके अवश्य बताएं और इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।